मोट हो था कि आपको कोई डिवाइज ना लेना पड़े 20-25 जार रुपे का ये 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 जैसे मैं आइकन प्रेस करूंगा तो इसमें यूट्यूब तो भाई ये जेख लो यूट्यूब चल रहा है ड्राइविंगे में बैट हूँ आपको एक चीज और दिखाता हूँ आपने यूट्यूब चलते हूँ दिखा देता हूँ बाकि उसके बारे में पूरा बाई बताएंगे कि क्या प्रोसी जरह उसा चलाने का बाकि रिकमेंट किसी को नहीं करता मैं कि आप यूट्यूब अपने गारी में चलाओ ड्राइविंग के टाइम पर है तो अपनी वीडियो च तो यूट्यूब चल रहा है ढ्राइविंग टाइम पर अब आप इसमें अगर यूट्यूब चलाना चाहते हो तो बाई जल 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 दी चैनल सब्सक्राइब कर लो वीडियो लाइक कर दो इसका लिंक बिल जाएगा आपो कैसे आपका यूट्यूब अश्यूब कर शाथा चला सकते हैं आप 700 में ऑन स्क्रीन ड्राइविंग के टाइम पर देख लो 6062 गारी चल रही है और यहां यूटूब पे मेरी वीडियो देख रहे हैं देललित भाई का प्यार है बड़े भाई हैं मेरे कि वीडियो चला हुई है बाकी अगर आप यह देखना चाहते हैं तो हम रुख चुके हैं जगह पर स्टेंड हो चुके हैं मैं बता दू यह चलती कैसे इस वारे में लालिद भाई बताएंगे मैं लालिद भाई किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं इसको इसके लिए आपको अपने फोन में डाउनलोड करने पड़ती है ट्रिपल एडी एप अलगसे आइकन जैसे यह है यह अलगसे आइकन आपके फोन में बना हुआ आ जाएगा तो जब आपका एंड्रोइड आटो कनेक्ट होगा आपकी गाड़ी से आप अर्माट आटो पर क्लिक करिए तो आपका यह पूरा यूट्यूब ऐसे नीचा यह सब हेडिंग्स बनी अच्छी तो वह कभी-कभी अपना जैसे कहीं हम दाबे पर रुके हुए है या कुछ है तो चला के अपना दे दिया बैठे हुए अपना देख रहे हैं जब रिलाक्स कर रहे हैं बाकी ऑन दे वे आप्स लाइक डिफरेंट मूजिक आपस बेसे क्ली है कि हम इसे रिकमेंट कर सकते हैं और यूट्यूब को चलाने के लिए इस गाड़ी में या कोई भी गाड़ी में जिसमें एंड्रोइड हो या ना हो लोग बीज-बीज-पच्छे-पच्छे-जार पर के डिवाइस लगा रहे हैं ठीक है दिस आपसलूटली फ्री आपको कुछ चार्ज नहीं करत सकते हैं कोई भी अराम से कोई दिक्कत नहीं है तो वह चीज आप देख सकते हैं कि ड्राइविंग के ट्राइंग पर इस एकनौर करें कोई डिवाइस नहीं लगाना सिर्फ दिखाने का यह आपको कोई डिवाइस ना लेना पड़े 20-25 जार जो भी आप लेना चाहते हैं न आज टिंट कराते हैं उससे पानी जाता सिल और बॉक्स में उससे भी दिक्कत आती है तो यह रिजन तो हम खुद क्रेट कर रहे हैं खुद बना रहे हैं और बाकी और पुझे लगाई जैसे आपने सर्विस हो इसकी दसाजार वाली सर्विस भी हो चुकी आपकी कैसा एक्स कंपनी मना करती है basically because of the amount of sensors installed in the vehicle तो अब इसके लिए खाली मुझे सिरफ वाश करवाने के लिए कई बार थोड़ा शोरूम पर जाना मुश्किल लगता है कि वाश करवाने शोरूम पर जाओ specially बाकी service से related कोई issue नहीं था service was like very well done कोई issue नहीं आया गाड़ी में आपने कभी इस कुछ है उसमें आपने कोई issue नहीं देखा अस तक नहीं मेरे पास starting में one month ऐसा हुआ था कि screen on नहीं हुई थी but वो मुझे कहीं नहीं लगता है कि शायद इसका एकना जैसे चावी on-off करने का भी मुझे लगता कोई procedure procedure type है क्योंकि इसके अगर चावी insert करते ही एकदम से उसको open कर दो पूरी open गुमाद उसको की को तो कई बर infotainment system एकदम से start नहीं हो पाता है it takes time अच्छा थोड़ा थोड़ा सा lag है और कुछ नहीं है अब कई लोग आपके वीवस कहेंगे कि इतनी सारी complaints आप कोई complaint नहीं है but this is not a complaint क्यूंकि यह चोटी मोटे issues तो हर एक गाड़ी में आज कोई भी गाड़ी ले लो आज की रेट में शोरूम से जाके होते ही होते हैं तो इतना कुछ नहीं है कि हाँ मेरे को कोई बैड फील होता है या ऐसा कुछ है देखो इसू तो इलेक्ट्रानिक आइटम से हैं हां manufacturing defect भी कई बार हो जाते हैं और मेंदरा कहते हैं वोकल इसको देखने के बाद ही कितनी गाडियों ने चोटे सेग्मेंट में भी निकालने शुरू कर दी है कि अगर आप एक अच्छी कोई एक वेहकल बनाना चाहरे हो तो यह चोटी-चोटी चीज हो तो आप खुदी दे सकते हो मतलब की जरूरी नहीं कि कोई आपको हाई आप मुझे रियल्टी बता हुए हाँ आप अपना रियल व्यू दो गया जो इसलिए मैं आप से पूछ रहा हूं कि आपका फीडबैक क्या कुछ ऐसा है कि महिंद्रा वाले प्रोटी पर काम नहीं करते आप हुआ गयो तो आपको इंपोर्टेंस नहीं दे रहे गाड़ी के है नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है विकिस महिंद्रा की जो एक्षवी 700 है दिस वन अफ दी बेस्ट वेहिकल जो अभी तक उन्हों ने लांच करी है इसके रिगार्डिंग तो जनके एक्जेक्टिव्स हैं वो इतने पहले ही कस्टमर को ध्यान से रखते हैं गाड़ी को क्योंकि इस वेहिकल ने इनको काफी महिंद्रा को और एक नेक्स लेवल पे लेगी है विद इस फीचर्स जो कि इससे पहले महिंद्रा ने लांच नहीं किये हुए थे तो जो फीचर्स अब महिंद्रा ने एक्षवी 700 से लांच करें तो इसकी जो कस्टमर सर्विस की टीम है पहले मुझे भी एप्रिहंशन्स थी कि टाटा महिंद्रा की गाड़ी यार लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए बट क्या है कि ठीक है आपको कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो लाइफ में डिफरेंट ट्राई करना ही होता है तो इसली फिर मैंने ये गाड़ी ली और मेर महिंद्रा से शोरूम से भी फुल सैटिस्पाई है हां मेरे को बिल्कुल बिल्कुल वो तो यार इतने अच्छे बिए इतना अच्छा बिएवर्ट शो करते हैं कि जैसे अगर में को कोई माइनर सा भी शो तो वह कहता है सर आप थोड़ी दिर बेट कर लो हम गाड़ी भी व से चलता हुआ रहा सिस्टम वह था मैं तो कोई जान पर चान नहीं कुछ नहीं फिर भी मुझे गाड़ी विया फर्स्ट मंत डिलिवरी ही मिल गई तो अब ठीक है जो ठीक है कई लोगों के अभी कुछ इशू हैं जैसे कई लोगों ने अपना एप्रिल मही में बुकिंग क सब्सक्राइब तो प्राइम सब्सक्राइब ने गाड़ी लिया अपना पूरा एक्स्पिरेंस भी शेर कर चुके तो भाई आप तो फुल सब्सक्राइब का इशू लगता है अगर यह सस्पेंशन से वह इस खतम हो जाए तो इससे बढ़िया कोई नहीं है सेग्मेंट में भाई अगर मेंदरा से कोई वीडियो देखे यहां वहां तक पहुंचे तो प्लीज भाई की प्रॉब्लम को रिजॉल्फ करो यार मैं इन्होंने अज तक मुझे एक्स्वी 700 वैसे बात होती रहती है बाई से दो तिन गुरुप भी बनाए हुए हैं बाई ने से तो हर किसी का अपना अच्छा फीडबैक भी आता है किसी की कोई कंप्लेंट भी होती है छोटी वगरा कई लोगों को टायर से इसू होता है कि टायर इतना अच्छा नहीं है कोई लोग शोरूम से निकलते ही टायर चेंज कर लेते हैं कि हमें ब्रिट्स्टोन का चाहिए टा अच्छा एक गाड़ी फुल आरेंड़ के बाद तयार होती है वैलकrant विल्पल सेवन डेट्पी महंद्राने फुल रेंड़ के बाद लिए तयार करी कि लोग सैटीसपा हो सकें बदारी आरेंड़ केश्फेंशन इसुक्त तो यह खीए कोई नहीं मैं तो कह रहा हूं भाई अगर किसी महंद्रा वाले तक वीडियो पहुंचे तो प्लीज की प्रॉबलम मेरी प्रॉबलम नहीं है बहुत सारी एक्सवीज की प्रॉबलम में बाकि बाइन अपना एक्सपिरेंस शेयर करां भाई तो फुल सैट इस पाई यां गाड़ी से और लालित भाई तो गाड़ी सब्सक्राइब वर्त वर्त है यार वैल्यू फर मनी है एनी टाइम आप यह यार ऐसी चीज देखो जो इस गाड़ी की सी सी है यह पावर है भी है मतलब जो कहते हैं यह एक्वेलन टू आप लेलो फॉर्टूनर भी है पेट्रोल वेरिंट की बात कर रहा हूं मैं इसकी तो जै यह छायका जाता है लाली द्वाही फॉर्चुनर को लेकर में बात कुछ फार्चुंर थो बहुत ऑबर प्राइस कर दिया बहुत बहुत ऑफ़इस कर दिया है पहले लोग थारा थारा Сॉलला लाग रुपे मैं फॉर्चुनर ले ले थे ए फॉर्ठ फॉर्ट sóloइस बश तो ललित भाई प्रेफर करते हैं यह गाड़ी एनी टाइम आपके पास अगर इस सेगमेंट तक है तो आप इस गाड़ी तक जा सकते हो हां मतलब जिसका 20-25 लाग रुपे तक का बजेट और एक अच्छी पावर्फुल मशीन लेना चाहता है वह यह ले सकता है एनी टाइम ललित भाई से बात करके बड़ा अच्छा लगा ललित भाई आपने टाइम दिया हमारे चैनल पर उसके लिए थैंक यू सो मच थैंक यू गॉरफ जी थैंक यू फर कॉलिंग मी बाकी ललित भाई को आगे फिर लाएंगे फिर से थोड़ा और ड्राइब कर लें फिर लाइ वीडियो शेयर कर सकते हैं क्योंकि काफी अच्छा एक्स्पीरियंस मिलेगा आपको एक वीडियो हो और है जब भाई ने स्टार्टिंग में गाड़ी ली थी उसको भी आप देखेंगे तो उसे भी आप पूरी देखके जाएंगे यह मैं आप से गारंट देत हूं बाकी मि देखेंगे नेक्स वीडियो में जब तक टाटा बैबाई